नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का इश्टेटी विद्ग्यान प्रकास में अभी थोड़ी दिर पहले इलहाबाद हाई कोड की ARO पर इच्छा जो हुई थी तो उसका जो रिजल्ट है वो आउट हो गया है टीर वन का और जैसा कि पहले से अनुमा लगाया जाता कि सीटों की संख्या काफी कम थी और इसी के साथ साथ क्वेश्चन पेपर जो थे वो काफी सरल पर करती के थे और साथ इसा सबसे बड़ी बात है कि नेगटिव मार के इनना होने की वज़़े से यहाँ पर जो कटाफ है वो काफी हाई गई है अगर आप जो ओफिसल वेब साइट है वहाँ पर जाकर इस पीडिएफ को प्राप्त कर सकते हैं और दीख सकते हैं तो फिलाल फ्रेंड्स जो ओफिसल कटाफ है वो डगलियर नहीं हुई है लेकिन फिर भी सोचल मीडिया पर जो अंक सेर किये गए हैं लोगों के द्वारा उनके आधार पर यहाँ पर काफी हद तक सही कटाफ में आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ हलांकि अगर कटाफ में आपको कोई विसंगती परतीत होती है तो आप कमेंड के माधियम से हमें सूचित कीजिए जो अगली वीडियो बनेगी तो उसमें हम आपको बता देंगे कि फाइनल कटाफ कितनी रही फिरा फ्रेंड्स अगर हम बात करें यहाँ पर तो जनरल कंटिनेट के जो कटाफ है वो 157 है जबकि OBC के जो कटाफ है वो 169 है अब आपके मन में एक सवाली आ रहा हुगा कि OBC की कटाफ जनरल से हाई क्यों गई तो आपको बता दें कि इसका कारण यह था कि जो टीर वन का वो मतलब अलग-अलग काटेगरी में जारी होना था मंदब जनरल का जनरल काटेगरी में OBC का OBC कि तेगरी में ठीक है तो यहां पर आप देख रहे होंगे कि जनरल की कटाफ है वो 157 है और वहीं पर जो OBC की कटाफ है वो 169 है कटाफ लगबग एक सो तिरपन है इसमें हो सकता है कि प्लस माइनस वन नंक यानि कि यह से कि ओभी जी का 167 से 160 हो सकता है या और 80 का 153 है तो 107 हो सकता है तो लेकिन जनरल का आपडेट आपको एक दू दिन में आफिसली प्राप्त हो जाएगी फ्रेंट्स यह थी सूचना एससी यारों के बारे में से इस अगले वीडियो में तब तक लिया ग्यांदी जी नमस्कार जैहंद